राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel cook with Rina में। आज मैंने दोस्तों खिचड़ी बनाई है क्योंकि आज शनिवार है, शनिवार को खिचड़ी खाया जाता है, तो मैं khichdi ki recipe शेयर करती हूँ। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने एक इधर हांडी ले लिया है, आप कुकर भी ले सकती हैं, जैसे बनाएं। ये कतरनी चावल जो कि मेरे यहाँ यही मिलता है, पतला चावल, थोड़ा सा पतला होता है तो खिचड़ी अच्छा बनता है। इसे मैंने धो के इसका पानी निकाल दिया है और इसमें से हांडी में दे रही हूँ। इधर मैंने दाल को भी धो लिया है। एक मूंग की दाल थी तो इसे मैंने फले पहले थोड़ी देर भून ली हूँ। उसके बाद मूंग और मसूर की दाल को धो के इसका भी पानी निकाल के और इसको भी हांडी में दे रही हूँ। अब मैं अपने अंदाज से इसमें पानी डाल देती हूँ और पानी लगेगा तो मैं ऊपर से दे दूँगी। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डेढ़ चम्मच, नमक स्वाद अनुसार और थोड़ी सी सरसों की तेल डाल दूँगी। अब गैस ऑन करके मैं हांडी को चढ़ा दूँगी जब तक कि खिचड़ी पकेगी। खिचड़ी पकने में समय लग जाता है दोस्तों, वो मैं आपको वीडियो नहीं दिखा पाई हूँ। इसमें एक दो बार मैंने पानी भी दे दिया था। खिचड़ी मेरी पक चुकी है, आप लोग देख ही पा रहे हैं। अब मैं दोस्तों इधर खिचड़ी में तड़का लगाऊंगी। इधर मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई दे दी है। कढ़ाई गर्म हो गई है तो मैं सरसों का तेल डाल देती हूँ गर्म होने के लिए। तेल गर्म हो चुकी है तो मैं इसमें जीरा दे देती हूँ। जीरा थोड़ी देर भून जाएगी तो इसमें मैं लहसुन और हरी मिर्च को दे देती हूँ और इसे भी थोड़ी देर भूनूंगी। आप लोग लहसुन नहीं पसंद करते हैं तो लहसुन को आप लोग नहीं भी दें, कोई बात नहीं, तब भी खिचड़ी उतनी ही अच्छी लगेगी। दो तेज़पात मैं दे देती हूँ, एक कटी हुई प्याज दे देती हूँ और इसे भी थोड़ी देर भूनूंगी।
इधर मेरी प्याज भी भून चुकी है दोस्तों। अब मैं इसमें पकी हुई खिचड़ी को डाल दूंगी। मैं गैस कम कर देती हूँ, नहीं तो प्याज जल जाएगी। सभी खिचड़ी मैंने दे दी है और इसे थोड़ी देर चला देती हूँ। अब मैं इसमें कुछ मसाले मिलाऊंगी। ये धनिया जीरा का पाउडर है जो कि मैंने डेढ़ चम्मच दिया है। अब ये तीखी लाल मिर्च है। आप तीखी लाल मिर्च यदि छोटे बच्चे हैं आपके घर में तो तीखी लाल मिर्च ना दें। और थोड़ी सी मैं नमक दे देती हूँ, क्योंकि मैंने खिचड़ी में जो ऊपर से पानी दिया था, हो सकता है कि नमक उसमें कम हो गया हो। और इसे मैं थोड़ी देर और पकाऊंगी इस खिचड़ी को। थोड़ी देर खिचड़ी पकने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब मैं घी डाल देती हूँ। घी देने से खिचड़ी का स्वाद और भी बढ़ जाता है। उसके बाद मैं इसमें गरम मसाले भी डाल दूँगी तो खिचड़ी और भी अच्छी हो जाएगी। यदि मेरी khichdi ki recipe आप लोगों को अच्छी लगे दोस्तों, ये शनिवार को खाई जाती है, तो मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। और मेरे चैनल पे यदि आप लोग दोस्तों नए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।